हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 16। देखो क्या करा है, represent the recurring decimal number. ये आपने क्लास 9 में पढ़े होंगे कि इनको किस तरीके से हम रैशनल नंबर में कन्वर्ट करते हैं, बट वो मेथड यूज नहीं करना, हमें जीपी वाला मेथड यूज करना है। तो देखो वैल्यू क्या है, 0.34 पे बार है, इसका मतलब क्या होता है 0.34444 चलता रहेगा। अब आपको ये नंबर उठाना है, इसको आप पहले ओपन कर लो, 0.3 अलग प्लस 0.04 अलग प्लस 0.004 अलग, कहाँ तक, इन्फिनाइट टर्म्स तक। ठीक है भाई, अब इसको ओपन कर लो, three by ten, four by hundred, four by thousand, ठीक है, फोर बाय हंड्रेड आपने कॉमन निकाल लिया, इधर से क्या बचा 1 बचा, इधर से क्या बचा 10 बचा, इधर से क्या बचा 100 बचा, ऐसे करके इन्फिनाइट टर्म्स तक चलेंगे। अब आपको पता है इन्फिनाइट टर्म्स, ये आपका एक एज अ जीपी दिख रहा है आपको, यहाँ ए का वैल्यू कितना है 1 है, और जब इन्फिनाइट टर्म्स होता है तो जीपी का फॉर्मूला क्या होता है, A upon one minus R, simple, बस वही लगा दो आप, three by ten plus four by hundred, उस फॉर्मूले के हिसाब से वन माइनस आर की वैल्यू कितनी होगी, देखो इसको 1 से डिवाइड करेंगे यानी one by ten, one by ten, okay. LCM लेंगे, नीचे वाला ऊपर 10 चला जाएगा, 9 आ जाएगा, ये कैंसिल आउट। फाइनली क्या वैल्यू बची आपके पास, देखो three by ten, four by ten, एक सेकंड, यहाँ शायद प्लस है ना, या प्लस है, plus four by ten multiply one by nine, ninety हो गया, twenty seven plus four ninety, समझ में आया कुछ? ठीक है, थर्टी वन अपॉन नाइन्टी, ये इसका आंसर हो गया। यानी आप zero point three four बार केवल 4 पे बार है उसकी जगह ये लिख सकते हो। अब इसकी मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा, वैसे मैंने क्लास 9 के अंदर बता रखी है सब ट्रिक्स वगैरह, बट अभी आपको बता देता हूँ। अगर कोई नंबर है, वैसे बहुत सारे नंबर होते हैं बट हम केवल अभी इसकी बात कर रहे हैं। अगर एक थ्री पॉइंट, अगर एक 4 है, इसके ऊपर एक वैल्यू के ऊपर बार है, तो आपको पता है क्या करना है, पूरी जो वैल्यू है 34, पूरी जो वैल्यू देखो 34, उसमें से आपको विदाउट बार की वैल्यू कितनी है 3, उसको आप माइनस कर दो, जिस पे बार है उतने नीचे 9 लगा दो, और जित पे जितने विदाउट बार है उतने नीचे 0 लगा दो। 34 में से 3 जाएगा, थर्टी वन अपॉन नाइनटी, देखो सेम आंसर आ रहा है, वाह सर मजा आ गया, है कि नहीं? तो ऐसे शॉर्ट ट्रिक कर सकते हो, बट ये एग्जाम में मत करना, केवल आंसर चेक करने के लिए। एग्जाम में करोगे तो टीचर वगैरह शायद मार्क्स नहीं देंगे ना, नहीं देंगे वैसे मेरे हिसाब से। ठीक है, तो ये हो गया कंप्लीट एग्जाम्पल 16।